बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाऊंगी कि Net ka designer lahenga आप घर पे किस तरह से बना सकते हैं। और इस तरह का लहंगा अगर आप बाहर से सिलाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा महंगा पड़ेगा। तो लेकिन मैं सबसे पहले आपको वो शॉप दिखाऊंगी जहां से मैंने ये मटेरियल ख़रीदा है। यहाँ पे हर टाइप का मटेरियल मिल जाता है और ये सारे जो नेट के फैब्रिक हैं वो 300 से 350 रुपये मीटर हैं। तो मैंने यहाँ से कई कलर्स के फैब्रिक ख़रीदे हैं नेट के, और मैं आगे वीडियो में आपके साथ अलग-अलग तरह का लहंगा और उसका टॉप बनाना सिखाऊंगी। तो यहाँ से मैंने खासकर ईद के हिसाब से कपड़े ख़रीदे हैं और जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। तो आज की वीडियो जो है मैं उसी कपड़े से बनाने वाली हूँ। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने ये फैब्रिक उस शॉप से ख़रीदी है। लहंगा बनाने के लिए मैंने 3.5 मीटर ये फैब्रिक ख़रीदा है नेट वाला। इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी किया हुआ है, थोड़ा सा हैवी है ये फैब्रिक। और इसी के नीचे जो मैं लाइनिंग लगाने वाली हूँ, मैंने यहाँ पे सैटन लिया है। सैटन मैंने 3 मीटर लिया है और ये साथ में मैंने कॉटन का फैब्रिक 1 मीटर लिया है ताकि मैं उसके अंदर फॉल लगा सकूँ। तो ये फैब्रिक जो है देखिए आप इस तरह से नीचे कटवर्क का काम किया हुआ है और ऊपर का हिस्सा जो है थोड़ा सा हल्का है, लेकिन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है ये नेट फैब्रिक जो है। इसमें ज़्यादा आपको कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ लंबाई लेनी है, लेकिन जो मेन इसकी कटिंग है वो हम लाइनिंग के अंदर करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे पेपर पे उसका मेजरमेंट सिखा देती हूँ। तो ये देखिए, हमने सबसे पहले इसका बेल्ट ड्रॉ किया है। हमें जो नेट के कपड़े में बनाना होगा वो हम इसमें लंबाई ले लेते हैं, यानी ये जो टोटल लंबाई रहेगी इसमें गैदर्स रहेंगी बीच में। तो टोटल जो लंबाई है मेरी यहाँ पे 42 इंचज़ है। इसके अंदर हम 2 इंच का बेल्ट लगा देंगे तो हमारा यहाँ पे 40 बचेगा, लेकिन हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा चाहिए रहेगा। यहाँ पे जब हम ज्वाइंट करेंगे बेल्ट को तो यहाँ पे हम 40.5 इंच लेंगे, तो हाफ इंच हमने यहाँ पे ऐड करना है। तो ये हमारी जो इसकी कटिंग हो जाएगी नेट फैब्रिक की। उसके बाद में जो हमको लाइनिंग इसके अंदर लगाना है वो हम अम्ब्रेला स्टाइल में कट करेंगे, तो उसमें भी हमें जो है बेल्ट अलग से लगाने का है। बाकी जो नीचे वाला हिस्सा रहेगा वो जो हमने यहाँ पे लंबाई रखी है उससे हम 2 इंच कम कर देंगे, यानी ये हमने जो है 40.5 इंच रखा है तो वो हम 38.5 इंच लेंगे। तो जैसे जैसे मैं आपको कपड़े में बताऊंगी उस तरह से आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो मैंने बस पेपर पे आपको दिखाने के लिए बता दिया है। तो नेट फैब्रिक की कटिंग अब हम शुरू करते हैं। तो मैंने फैब्रिक को इस तरह से 4 फोल्ड में देखिए रखा है, इस तरह से आप देख सकते हैं। ये 2 लेयर हो गया इसका, और तीसरा चौथा जो ये फोल्ड वाला हिस्सा है यहाँ से बस आपको इस तरह से इसे रखना है। इसकी कटिंग बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पे आपको लंबाई ले लेनी है कि जितनी भी आपकी लंबाई रहेगी उसमें हाफ इंच आपको ऐड करना है, क्योंकि हम उसमें बेल्ट लगाएंगे इसलिए हाफ इंच ऊपर एक्स्ट्रा आपको लेना है। और नीचे से यहाँ पे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है क्योंकि यहाँ पे कट वर्क का काम किया हुआ है। तो यहाँ से देखिए मैंने लेंथ के हिसाब से मैंने स्टिचिंग के लिए भी हाफ इंच छोड़ दिया है। निशान लगाने के बाद में हम उसकी कटिंग कर लेंगे।
तो नेट फैब्रिक की कटिंग देखिए हमारी हो चुकी है, इसमें ज़्यादा कुछ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और ये जो बीच वाला हिस्सा जॉइंट है हम उसे बिल्कुल भी कट नहीं करेंगे, इस तरह से में गैदर्स डाल देंगे। और उसके बाद लाइनिंग को देखिए इस तरह से मैंने क्रॉस करके फोल्ड करके बिछा दिया है। जैसे हम अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपको फोल्ड करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे फोर लेयर्स में रखा है। डबल करने के बाद में हमने क्रॉस किया तो ये फोर लेयर्स में हो गया है इस तरह। अब यहाँ से हमें कमर का निशान लगाना होगा, यानी जितनी भी आपकी कमर की गोलाई है उसका चौथा हिस्सा। उसके बाद लंबाई हम ले लेंगे यहाँ से। तो यहाँ पे जो है मेरी कमर की जो टोटल यहाँ पे गोलाई है वो ट्वेंटी सेवन इंच है। इस तरह से देखिए पहले हम उसका हाफ़ करेंगे, थर्टीन एंड हाफ इंच हो जाता है। उसके बाद में इसे दोबारा से हम हाफ़ करेंगे, यानी इसका चौथा हिस्सा हमें लेना है तो पौने सात आता है। पर मैं यहाँ पे सेवन इंच पे यहाँ पे निशान लगा दूँगी। इसमें Silai के लिए लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब हम इसे क्रॉस में कट करते हैं तो कपड़ा खींचता है तो अपने आप ये कपड़ा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे इसे हम बराबर करते हुए निशान लगा देंगे और हाफ इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे Silai के लिए। उसके बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे निशान लगाने के बाद में हमें इसकी लेंथ ले लेना है। तो हम यहाँ से यहाँ तक थर्टी एट पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। इसी तरह से गोल घुमाते हुए आपको निशान लगाना है। उसके बाद में इसकी कटिंग कर लेना है। हमको जो है इसके अंदर फोल्डिंग नहीं करना। अगर आपको कपड़ा नीचे से फोल्ड करना है तो एक इंच आपको एक्स्ट्रा रखना होगा, क्योंकि हम इसके अंदर अलग से जो है फॉल लगाने वाले हैं, तो हमें सिर्फ हाफ इंच ही इसके अंदर चाहिए। तो जो कि थर्टी एट पॉइंट फाइव इंच काफ़ी हो जाएगा। तो हमने देखिए यहाँ पे मार्क कर लिया है। अब हम इसकी कटिंग इस तरह से कर लेते हैं। तो हमने देखिए इसकी कटिंग भी कर ली है। अब यहाँ पे जो है हमें थोड़ा सा एक जॉइंट लगाना होगा, तो जो ये बचा हुआ कपड़ा है इसका ही हम जॉइंट नीचे लगा देंगे। ज़रा सा हमें यहाँ पे जॉइंट की ज़रूरत है सर्कल में, तो यहाँ पे हम इसे इस तरह क्रॉस रखेंगे। अब बराबर पे निशान लगा के हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। इस हिस्से को हम यहाँ से जॉइंट कर देंगे, इन दो हिस्से पे हमारा यहाँ पे जॉइंट आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक Silai बस कर देनी है इसके ऊपर। तो यहाँ पे हमारी जो लाइनिंग है उसकी कटिंग हो चुकी है। और ये जो फोल्डिंग वाला हिस्सा है हम यहाँ पे इसे अलग नहीं करेंगे, हम एक साथ में इसे रहने देंगे। बस एक ही हिस्सा इसमें खुला हुआ है जिसे हम लास्ट में सिलने के बाद में जॉइंट करेंगे। और इस लहंगे में हम जो है वो ज़िप नहीं लगाने वाले हैं, हम डायरेक्ट इसके अंदर इलास्टिक लगा देंगे बेल्ट लगाने के बाद में। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो लाइनिंग है और नेट का फैब्रिक है दोनों की कटिंग हो चुकी है। अब हमने जो ये कॉटन का फैब्रिक लिया था इसमें हमें जो है वो क्रॉस करके इस तरह से पट्टियाँ कट कर लेनी है। तो यहाँ पे आपको जो है वो उरे पट्टी कट करनी है। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल क्रॉस कर दिया है और इसकी जो लेंथ है वो मुझे यहाँ पे फोर्टी टू से फोर्टी थ्री इंच तक यहाँ पे मिल रही है। तो इस लंबाई की मुझे कम से कम चार या पाँच पट्टियाँ चाहिए। तो हम यहाँ पे जो है चौड़ाई इसकी तीन इंच ले लेते हैं। इसी तरह से अगर कट करना होगा तो इस तरह से आप निशान लगा के भी कट कर सकते हैं, लेकिन हम जो है पहले स्टार्टिंग में एक पट्टी कट करेंगे, उसके बाद में इस पट्टी को हम इसके ऊपर रख देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर सारी पट्टियाँ रखते हुए कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से जो है क्रॉस में पट्टियाँ आसानी से कट हो जाती हैं। सारी पट्टियों को हम ज्वाइन कर लेंगे। चलिए हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें इसके अंदर गैदर्स डालनी होगी, तो उसके लिए हम यहाँ पे पहले निशान लगा देंगे। यानी हमने जो इस कपड़े को कटिंग किया था इस तरह चार हिस्से में देखिए इसे रखेंगे पहले। इस तरह हम पहले इसे हाफ में कट करके निशान लगाएंगे।
तो इसे मैंने देखिए इस तरह हाफ़ किया है। हमें जो है इसे चार हिस्से में डिवाइड कर देना है, यानी जब हम गैदर्स को डालेंगे तो हमारी जो कमर की गोलाई है उसके हिसाब से हम इसके अंदर गैदर्स को डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया हाफ़ करके। अब जो आगे वाला हिस्सा है, जो जॉइंट है, यहाँ पर भी हम मार्क कर देंगे। इस तरह से अगर हम निशान लगा लेते हैं तो हमारे लिए जो गैदर्स डालना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो हम हमारी कमर के हिसाब से इसके अंदर गैदर्स डाल सकते हैं। तो इस तरह से आपको गैदर्स को डालनी है। तो यहाँ पे मैंने एक सुई ले ली है मशीन की, उसे हम धीरे धीरे इस तरह नेट को अंदर डालते रहेंगे और एक हाथ से हम नेट को जो है इस तरह फोल्ड करते रहेंगे। तो इस तरह से जो अगर आप गैदर्स डालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत गैदर्स बनती है। लेकिन अगर आपको ये तरीका हार्ड लगता है तो आप लॉन्ग स्टिच कर लीजिए, उसके बाद में आप धागे को खींचिए तो आपकी गैदर्स जो है वो तैयार हो जाएगी। तो हमें पहले थोड़ा सा हिस्सा इसमें रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी गैदर्स जो है वो डाल दी है। अब हम इसे मेजर कर लेते हैं कि हमने कितना यहाँ पे बनाया है। तो यहाँ से यहाँ तक देखिए सेवन इंच तैयार हो चुका है। अब हमें यहाँ से यहाँ तक थर्टीन पॉइंट फाइव इंच करना है। उसके बाद टोटल जो हमारी गैदर्स रहेगी वो हम ट्वेंटी सेवन इंच तक करेंगे। अगर यहाँ पे मेरी थोड़ी सी गैदर बढ़ भी जाती है तो इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं इसके अंदर जो है वो डायरेक्ट इलास्टिक लगाने वाली हूँ। लेकिन अगर आप बेल्ट लगा रहे हैं और साइड में आप ज़िप लगा रहे हैं तो आपको जो है बराबर नाप जो भी आपकी कमर का रहेगा उतनी ही यहाँ पे गैदर्स डालनी है। अब हम इसके अंदर जो है लाइनिंग अटैच कर देंगे। तो मैंने पहले इसमें पिन लगा दिया था जो हमारी लाइनिंग थी। उसके बाद में हम इसके ऊपर बिल्कुल जो हमने गैदर्स डाला है उसी Silai के ऊपर हम Silai करेंगे। तो आगे किसी और लहंगे में मैं आपको ज़िप लगाना भी सिखा दूँगी इंशाल्लाह। तो यहाँ पे देखिए मैंने लाइनिंग को इसके अंदर अटैच कर दिया है। अब हमने जो यहाँ पे बेल्ट लगाना है वो मैंने यहाँ पे तैयार करके रखा है। मैंने यहाँ पे नेट और लाइनिंग का फैब्रिक साथ में जॉइंट कर दिया है। इसकी जो लंबाई रहेगी वो आपको अपनी कमर के हिसाब से ही रखना है उसकी गोलाई की, और चौड़ाई भी अगर आप दो इंच का बेल्ट लगा रहे हैं तो यहाँ पे आपको कम से कम पाँच इंच चौड़ा जो है यहाँ पे लेना है। पर मैंने एक इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि मुझे थोड़ी सी लंबाई और बढ़ानी थी, तो हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा कर लिया है। देखिए फोल्डिंग पे इस तरह से आपको जो है टू पॉइंट फाइव इंच रखना है। तो यहाँ पे जो है हाफ इंच Silai के लिए चला जाएगा, तो उस हिसाब से आप बेल्ट को रखिए। तो मैंने यहाँ पे देखिए टू पॉइंट फाइव इंच ऊपर छोड़ दिया है। अब यहाँ पे हमने यहाँ पे इलास्टिक कट कर दी है। जो हमारी कमर की जो गोलाई है उसका हाफ मैंने लिया है, यानी थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, और मैंने हाफ इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है Silai के लिए। यहाँ पे हम इसे अटैच कर देंगे। तो सबसे पहले हमने जो ये बेल्ट बना के रखा है उसे हम अटैच करेंगे। तो बेल्ट को हम देखिए इस तरह से उल्टी तरफ से लगाना स्टार्ट करेंगे, यानी नीचे की तरफ हमने बेल्ट को रखा है और इस तरह से देखिए हमें बाद में फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमारा जो ये फोल्डिंग वाला हिस्सा है वो ऊपर की तरफ रहेगा और बाद में हम इसके अंदर जो है वो इलास्टिक को डालेंगे। तो सबसे पहले हम इस बेल्ट को अटैच कर देते हैं। तो हम लहंगे को भी बराबर इस तरह करते रहेंगे और नीचे बेल्ट को भी सीधा करेंगे।
तो यहाँ पे इसे बराबर करके रखेंगे, उसके बाद में हम इसमें Silai लगाएंगे, क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा वज़न हो जाता है तो इसे आपको थोड़ा संभालना पड़ता है। तो बहुत ही संभाल के आपको इसके ऊपर Silai लगानी है। जो भी हमने गैदर्स डाली है बिल्कुल उसी Silai पे ही आपको Silai करनी है। तो यहाँ पे मैंने अटैच कर दिया है। अब हाफ इंच हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा फोल्ड किया है। बेल्ट जब हम फोल्ड करेंगे तो हम जो है वो आसानी से डायरेक्ट इसे लगा सके फोल्ड करके। इसके लिए आप अगर पहले से हाफ इंच इस तरह फोल्ड करके Silai लगा देंगे तो आपको इलास्टिक डालने में भी आसानी हो जाएगी। तो अब हमने देखिए इसमें फोल्डिंग कर दी है। अब आपको यहाँ ध्यान से देखना है। तो ये जो हिस्सा है हमारा बेल्ट वाला, उसकी Silai हम पहले करेंगे। तो जो भी आपका बेल्ट वाला हिस्सा है उसकी Silai पहले कर लें, उसके बाद में हम इसे पलट के यहाँ से यहाँ तक सिक्स इंच पे मैंने निशान लगाया है। ये जो हिस्सा रहेगा वो हम चारों कपड़े को, यानी दोनों नेट को और दो हमारा जो लाइनिंग वाला है साथ में जॉइंट करके हम Silai करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस बेल्ट के हिस्से को जो है आ, Silai कर देते हैं। देखिए इस तरह से आपका बेल्ट ऊपर की तरफ आ जाएगा। तो यहाँ पे हम इसे पहले जॉइंट करेंगे और यहाँ पे जॉइंट करके इसे Silai लगा देंगे। डबल Silai करके हम इसे जॉइंट करेंगे। अगर आप लहंगे में ज़िप लगाना चाहते हैं तो आपको बेल्ट की Silai एकदम आखिर में करनी होती है। पहले नीचे ज़िप लगाई जाती है, उसके बाद में बेल्ट की ये Silai इस तरह से लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे जॉइंट कर दिया है। अब ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसे हमें जॉइंट करना है। तो पहले हम यहाँ से यहाँ तक सिक्स इंच पे निशान लगा के उसके बाद में इस पर Silai लगाएंगे, यानी चारों हिस्से को हम इस तरह से जॉइंट कर देंगे। एक साथ में हमें इस पर Silai लगानी है। और जो हमारा जो लहंगा है इस पर अगर आप पूरी Silai नीचे तक एक साथ में लगा देंगे तो उसमें फिनिशिंग नहीं आएगी और बहुत ही ज़्यादा बेकार दिखाई देगा। तो अगर आप अलग अलग Silai करेंगे इसके अंदर, यानी नेट की Silai अलग से और उसकी जो लाइनिंग है उसकी Silai अलग से करेंगे, इसमें बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग आ जाती है और जो इसका घेर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। तो हम जो है इस लहंगे को बिल्कुल स्ट्रेट में बना रहे हैं, लेकिन हमने जो है इसकी जो लाइनिंग की कटिंग है वो अम्ब्रेला स्टाइल में करी है, ताकि जो लहंगा इसका फ्लेयर बहुत ज़्यादा अच्छा बने। और इस फ्लेयर को जो नीचे से थोड़ा सा हम वज़नदार बनाएंगे वो हम कॉटन का जो फैब्रिक है उसे हम यूज़ करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पे देखिए हमने Silai लगा दिया। अब हम यहाँ पे नेट की Silai जो है अलग से कर रहे हैं, यानी ये जो हमारा नेट है साइड का जो खुला वाला था, इन दोनों की Silai हम एक साथ में करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी Silai कर दी है। अब जो इसका लाइनिंग वाला फैब्रिक है इसको हम एक साथ में जॉइंट करके करेंगे, यानी इस तरह से हमने दो हिस्से की Silai अलग अलग कर दी है। तो आज मैं आपको ये Designer lahenga जो बता रही हूँ, इस तरह का अगर आप टेलर से सिलाएंगे तो बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता है, तो आप घर पे ही इस तरह से सीख के बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इलास्टिक पे देखिए Silai लगा दी है। अब हम इस बेल्ट को हमारे लहंगे में लगाएंगे, यानी जो हमने बेल्ट तैयार किया है उसके अंदर डाल के हम Silai लगाएंगे। और हाफ इंच देखिए हमने पहले से ही ऊपर की तरफ फोल्ड कर दिया, तो हमें बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा इस इलास्टिक को अंदर अटैच करने में। तो मैंने जो है अलग से वीडियो बनाई है कि आप किस तरह से अपने प्लाजो में इलास्टिक लगा सकते हैं, तो आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। मैं इंशाल्लाह उसका लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। तो इलास्टिक लगाने का तरीका भी देखिए अलग अलग होता है। तो यहाँ पे जो है मैं बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका आपको बता रही हूँ। आपने देखिए इस तरह से इलास्टिक को पहले जॉइंट करके एक सर्कल बना लेना है, उसके बाद उसके अंदर डालते हुए आपको इस तरह से Silai करते जाना है।
तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी जो है इलास्टिक वो लग जाती है। तो मैंने इलास्टिक को देखिए अंदर डाल दिया। उसके बाद में कपड़े को हम खींचेंगे और फिर उसके बीच में Silai लगाएंगे ताकि जो हमारी इलास्टिक है वो बिल्कुल भी अंदर की तरफ नहीं घूमे। और मैंने यहाँ पे कमर का हिस्सा देखिए बहुत ही कम रखा है, क्योंकि अगर हम जो है लाइनिंग को और हमारा जो नेट वाला फैब्रिक है एक साथ में जॉइंट करके लगाएंगे तो कमर के पास जो है वो बहुत ज़्यादा घेरा हो जाता है, जो कि अच्छा बिल्कुल नहीं दिखाई देता है। तो अब हम क्या करेंगे, लास्ट में हमारा जो ये फैब्रिक है नीचे का लाइनिंग वाला, इसको हम थोड़ा वज़नदार बनाएंगे, यानी इसके अंदर हम ये फॉल लगाएंगे जैसे हम साड़ी वगैरह में लगाते हैं। तो जो मैंने ये क्रॉस पट्टी कट की थी उसे मैंने पहले जॉइंट कर दिया है। अब हम उसे यहाँ पे अटैच करेंगे बिल्कुल किनारे पर से हाफ इंच लेते हुए। उसके बाद में हम यहाँ पे इसे टर्न करेंगे। देखिए आपको इस तरह से टर्न करना है और फिर हम थोड़ा सा फोल्ड करके इसमें Silai लगा देंगे और पूरी गोलाई में हम इसी तरह से इस पट्टी को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे जो है हमने इस पट्टी को जो है वो क्रॉस में कट किया है, तो इसे लगाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है, क्योंकि हमने जो हमारा ये लाइनिंग वाला कपड़ा है वो भी सर्कल में ही कट किया है। अगर आप सीधी पट्टी लेंगे तो बहुत परेशानी हो जाएगी। तो हमने सारी पट्टियों को इसमें इस तरह जॉइंट कर दिया है। उसके बाद में हमने यहाँ पे बीच में भी जॉइंट कर दिया है। अब जो हिस्सा ये खुला रह गया था लास्ट वाला, उसे भी हम इस तरह बंद कर देंगे Silai लगा के। तो इस पर भी मैंने देखिए इस तरह Silai लगा दिया है। अब हम इसे इस तरह टर्न करेंगे और कपड़े को हम नीचे की तरफ ही करेंगे। उसके बाद में जो हमने ये पट्टी को अटैच किया है उस पट्टी पर ही हम बारीक से Silai लगाएंगे बिल्कुल किनारे पर से, ताकि जब हम दोबारा से इसे टर्न करें तो बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ ये पट्टी लगी हुई दिखाई दे। तो यहाँ पे हमें जो हमारी लाइनिंग वाला कपड़ा है उसके ऊपर Silai नहीं लगानी, जो हमने अलग से ये पाइपिंग की तरह ये पट्टी कट करके लगाई है उस पर हमने देखिए इस तरह Silai लगा दी। अब हमें इसे इस तरह टर्न करना है। बिल्कुल प्रोफेशनल वाला तरीका मैं आपको सिखा रही हूँ। बिल्कुल इसी तरह से देखिए उस पर भी रेडीमेड अगर आप लेकर आएंगे तो उस पर भी इसी तरह से Silai रहती है। तो आपको जो है इस तरह से फोल्ड करते हुए इस पर Silai लगाना है। तो बस हाफ इंच ही हम इसके अंदर फोल्ड करेंगे और इस तरह से Silai लगाएंगे। तो ये पट्टी लगाने की वजह से आपका जो लहंगा है बहुत ही ज़्यादा नीचे से भरा भरा दिखाई देगा और इसका घेरा भी काफ़ी अच्छा हो जाता है ये लगाने की वजह से। तो सारी पट्टियों को जो है हम इसी तरह से फोल्ड करते जाएंगे और इस तरह से Silai लगा देंगे। तो ये पट्टी देखिए लग चुकी है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने इस पट्टी को अटैच किया है। हमारा लहंगा देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं इसका घेरा मैं आपको दिखा देती हूँ। माशाल्लाह काफ़ी अच्छा इसका घेरा आया है। साढ़े तीन मीटर कपड़े में हमने इस लहंगे को तैयार किया है और इसके ऊपर की जो कुर्ती रहेगी वो हम Peplum kurti इंशाल्लाह बनाएंगे, वो भी हाई लो में, जो कि डिज़ाइनर कुर्ती है। तो उसका वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। अगली वीडियो में आपको इंशाल्लाह कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग सिखाऊंगी। वाली हूँ Peplum kurti का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो आज हम उसी लहंगे के ऊपर की कुर्ती बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने Net का फैब्रिक लिया है सेम मैच करके, और ये मैंने अढ़ाई मीटर के करीब लिया है। और इसमें हम सैटिन का कपड़ा यूज़ करेंगे जो मैंने लहंगे में यूज़ किया था।
तो लाइनिंग के लिए हम यहाँ पे दो मीटर कपड़ा यूज़ करेंगे। देखिए इस तरह से हम इसमें लाइनिंग लगाएंगे और साथ में हम ज़िप भी लगाएंगे। तो सबसे पहले हम कुर्ती की कटिंग सीख लेते हैं नेट के ऊपर। तो ये नेट मैंने जो ली है वो 2.5 मीटर है। तो हमें इसके अंदर जो है हमारी कुर्ती को एडजस्ट करना है, यानी हमें इसके अंदर स्लीव्स भी बनानी है। हमारी कुर्ती का ऊपर वाला पार्ट रहेगा प्लस हम नीचे का इसका जो घेरा रहेगा वो हम सर्कल में कट करेंगे। यहाँ पे हम हाई लो वाला पैटर्न कट करने वाले हैं। सिंपल अगर सर्कल होगा तो वो इजी हो जाएगा, लेकिन जो हाई हाई लो वाला होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, तो इसे आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने फैब्रिक को देखिए फोर फोल्ड करके रखा है। हमें जो है हमारी कुर्ती का जो बॉडी वाला हिस्सा रहता है, यानी ऊपर का पार्ट जो है वो मेजर करके पहले साइड में निकाल देना है। यानी हम यहाँ पे हमारा जो चेस्ट होगा उसका हम फोर्थ पार्ट लेंगे, प्लस हमें यहाँ पे Silai के लिए एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। और हम क्योंकि इसके अंदर जिप लगाने वाले हैं तो इसके लिए हम एक इंच और एक्स्ट्रा करेंगे। देखिए इस तरह से आपको कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा ही रखना होगा। तो कुर्ती में जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा लगता है वो हम यहाँ पे साइड में कर लेंगे, क्योंकि हम इसके अंदर जिप लगाएंगे तो जिप की वजह से यहाँ पे कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा लग जाता है, यानी हाफ हाफ इंच जो है वो लग जाएगा, तो एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। तो यहाँ पे हम हमारी कुर्ती के हिसाब से कपड़ा मेजर करने के बाद में कटिंग करके अलग कर लेंगे। हम इस कुर्ती में फ्रंट और बैक पार्ट जो है वो अलग अलग कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसके हिसाब से कपड़े को मेजर किया है, उसके बाद में इसे हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। और जब आप इस तरह का महंगा वाला फैब्रिक ले तो आप बहुत ध्यान से आप फैब्रिक को जो है यूज़ करें, ज़रा भी इसमें कपड़ा जो है आपका वेस्ट नहीं होने पाए। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे अलग कर दिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें जो हमारी जो बॉडी की लंबाई है उसके हिसाब से इस नेट को निकालना होगा। यहाँ पे थोड़ी सी नेट जो है वो एक्स्ट्रा है, जो कि प्लेन है, वो भी हमें कट करके अलग करनी है। तो हम यहाँ पे पहले हमारी बॉडी की लंबाई के हिसाब से एक हिस्सा यहाँ पे अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक पार्ट इसका अलग कर दिया है, इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो सेम इसी तरह से हम दूसरे पार्ट को भी फोल्ड करेंगे। देखिए आपको इस तरह से इसमें रखना है, इसे लंबाई में हम इस तरह से फोल्ड करके रखेंगे। और दूसरी वाली पीस जो है हमारी वो हम थोड़ा सा हाफ इंच एक्स्ट्रा छोड़ते हुए पीछे की तरफ रखेंगे, यानी हमने नीचे वाले पार्ट को हाफ इंच एक्स्ट्रा आगे की तरफ कर दिया है। जो नीचे वाला हमारा पार्ट है वो हमारा बैक साइड हो जाएगा, जहाँ पे हम जिप अटैच करेंगे। इसलिए हमने देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा हाफ इंच छोड़ के उसके बाद में फ्रंट वाला हिस्सा उसके ऊपर रखा है। और जो ये नेट वाला हिस्सा है ये भी एक्स्ट्रा है, वो हम कट करके निकाल देते हैं। हमारी जो बॉडी की लंबाई है वो 15 है, लेकिन हमने एक इंच एक्स्ट्रा इसमें 16 ले लिया है। पहले हम यहाँ पे नेक के लिए मार्क करेंगे 3 इंच, उसके बाद में टोटल हमारा जो ये शोल्डर है ये 7 इंच हो जाएगा। यहाँ पर भी हम 7 इंच पे मार्क करेंगे। हम एक बॉक्स बना देंगे यहाँ पे, देखिए इस तरह से। इसके बाद हम यहाँ से यहाँ तक हमारी जो चेस्ट की गोलाई है उसका चौथा पार्ट करेंगे और वो यहाँ पे मार्क कर देंगे। यानी मैंने यहाँ पे पौने नौ इंच पे मार्क किया है और एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे Silai के लिए। उसके बाद यहाँ पे गोलाई से निशान लगा देते हैं आर्म होल का।
उसके बाद में आपको जो है आपकी कमर की गोलाई के हिसाब से निशान लगाना है। तो जो भी आपकी कमर की गोलाई उसका चौथा हिस्सा लीजिए, उसमें आपको यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है क्योंकि हम यहाँ पे टक्स डालने वाले हैं, और प्लस एक इंच आपको एक्स्ट्रा और लेना है Silai के लिए, यानी टोटल आपको दो इंच एक्स्ट्रा यहाँ पे रखना होगा। जितना भी आपकी कमर की गोलाई है उसका चौथा हिस्सा करने के बाद दो इंच ऐड करना है। उसके बाद में हम इस लाइन को इस तरह मिला देंगे और Silai के लिए जो हमने एक्स्ट्रा लिया है उससे यहाँ से मिला देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे गले की चौड़ाई निशान लगा देते हैं तीन इंच और हाफ इंच देखिए आपको छोड़ देना है, वहाँ से बिल्कुल नापना नहीं है। यहाँ पे हाफ इंच हम डाउन करेंगे शोल्डर। उसके बाद नीचे से हम एक इंच यहाँ पे मार्क करके क्रॉस में निशान लगाएंगे कमर पे। अगर हम इसी तरह से कोना रखेंगे तो फ्रॉक जब हम फिट करेंगे उसकी गोलाई तो अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए हम वहाँ पे शेप दे देते हैं कमर के पास। तो बिल्कुल हम उसी तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद में हमें लाइनिंग कट करना है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड में कपड़े को रख दिया है और हमने जो नेट कटिंग की थी वो इसके ऊपर हम रखेंगे। और जो हमारे बैक पार्ट वाली नेट है वही आपको रख के कट करना है। अगर आप फ्रंट वाली रख के कट करेंगे तो आपकी जो ये लाइनिंग वाला कपड़ा है वो छोटा पड़ जाएगा। उसके बाद देखिए हम इसे यहाँ से अलग कर लेते हैं। तो दोनों पार्ट को आपको अलग कर लेना है। बैक वाला हम साइड में रख देंगे इस तरह से। उसके बाद जो फ्रंट वाला पार्ट है उसे हम खोलेंगे और इसे अब हमें सही से कट करना है, क्योंकि बैक वाले पार्ट में हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा आगे की तरफ करके उसके बाद कटिंग की थी। तो इसे हम यहाँ से बराबर करते हुए कट कर लेंगे। अगर आपको इसके अंदर ज़िप नहीं लगानी है तो आप डायरेक्ट जो है जो भी आपका मेजरमेंट है उसके हिसाब से निशान लगा के कट कर सकते हैं सेम नाप का। इसके बाद जो बची हुई नेट है इसमें से हम इसका घेरा कट करेंगे। हम यहाँ पे हाई लो बनाने वाले हैं, तो इसकी कटिंग आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, थोड़ा मैं अलग तरीके से आज आपको सिखाऊंगी। तो मैंने फैब्रिक को देखिए इस तरह से फोर फोल्ड में रख लिया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इस तरह से इसे फोल्ड करना है। और मैंने जो है यहाँ पे इसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा रखी है। हमें यहाँ पे फ्रंट में थोड़ा सा छोटा हिस्सा चाहिए और जो बैक वाला हमारा हिस्सा थोड़ा सा लंबा रहेगा। तो मेरी जो ये फैब्रिक है यहाँ पे ट्वेंटी इंच जो है वो लंबाई में है और एटीन इंच जो है वो चौड़ाई में है। आपको जो भी इसकी लंबाई लेनी है वो आपके जो बॉडी पार्ट है जो हमने यहाँ ऊपर रखा यानी फिफ्टीन इंच हमारा ऊपर का हिस्सा रहेगा, उसके बाद में जो भी हमारी लंबाई रहेगी वो हम हमारे इस फ्रॉक में लेंगे। तो आपको इसके अंदर ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने जो फैब्रिक रखा है देखिए इस तरह से आपको सिर्फ हल्का सा यहाँ पे शेप दे देना है, क्योंकि हम यहाँ पे टोटल सर्कल नहीं बना रहे हैं, हमें यहाँ पे हाई लो करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टार्ट किया एटीन इंच से और फिर यहाँ करते करते ट्वेंटी वन इंच तक मेरा फैब्रिक हो गया है। तो देखिए इस तरह से जैसे मैंने मेजर टेप रखा है बिल्कुल इसी तरह से मैंने यहाँ पे मार्क किया है और इसकी कटिंग भी हम इसी तरह से कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है। अब लाइनिंग हमें कट करना है तो लाइनिंग के लिए भी हम यहाँ पे फोर फोल्ड में फैब्रिक को बिछा देंगे बिल्कुल इस तरह से। इसके बाद जो हमने नेट कट किया था वो हम इसके ऊपर रखेंगे। हमें जो है लाइनिंग वाला कपड़ा एक इंच से छोटा रखना है, तो हम जो है इस तरह से कट करेंगे, यानी नेट को मैंने एक इंच ऊपर और यहाँ साइड में निकाल दिया है ताकि हमारा जो ये लाइनिंग वाला कपड़ा है वो एक इंच छोटा कट हो। तो देखिए इस तरह से एक इंच मैंने बाहर की तरफ रख दिया दोनों तरफ से। उसके बाद में इस गोलाई से हम यहाँ पे निशान लगा के इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे मार्क किया है। तो सेम इसी तरह से हम इसकी कटिंग भी कर लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब ये जो नेट वाला फैब्रिक है इसे हम इस तरह से खोल लेते हैं। इसमें हमें हाई लो बनाना है। तो ये देखिए जो मैं तरीका आपको बता रही हूँ बहुत ही आसान है। इसमें सबसे पहले आपको इस फैब्रिक का जो है सेंटर लेना होता है। तो जो भी इसका सेंटर यहाँ पे हम मार्क कर देंगे और यहीं से पकड़ते हुए हमें जो है हमारे फैब्रिक को देखिए रखना है ऐसे करके। तो आपको जितना भी यहाँ पे हाई और लो करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये हिस्सा जो रहेगा ऊपर वाला हमारा सामने वाला हिस्सा देखिए इस तरह से रहेगा। यहाँ नीचे से मैंने छः इंच पे और गैप दिया है। तो और जो ये ऊपर वाला हिस्सा है यहाँ पे हमें मार्किंग करनी होगी, यानी हमारी जो कमर की गोलाई है इसका चौथा हिस्सा हम यहाँ पे ले लेंगे। तो जितना भी आपकी कमर की गोलाई है वो आपको लेनी है। यहाँ पे क्रॉस करके हमें रखना है। सेवन पॉइंट फाइव इंच पे मैं यहाँ पे मार्क करूँगी। तो Silai को जो भी हिस्सा रहेगा वो छोड़ते हुए आपको यहाँ पे मार्क करना है। और यहाँ पे जो है हमारा ये फैब्रिक बिल्कुल गोलाई में कट होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने पाँच पाँच इंच का गैप लेते हुए इसे इस तरह से सर्कल शेप दिया है। तो इसे हम इस तरह से मार्क कर लेंगे। इसके बाद में आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ छोड़ना है स्टिच करने के लिए। तो हाफ इंच छोड़ के उसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो ये हिस्सा आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं कट करना है, वरना आपको जो है और गैदर्स डालनी पड़ेगी। तो ये हिस्सा हमने यहाँ पे कटिंग कर लिया है। अब हमें जो है लाइनिंग में भी इस तरह से कट करना होगा। तो सेम हम उसी तरह से लाइनिंग को भी रखेंगे और हमारा जो नेट वाला फैब्रिक है वो हम इसके ऊपर जो है रखेंगे। देखिए इस तरह से आपको रखना है। इसे हम बराबर कर देते हैं। सेम होना चाहिए कपड़ा ऊपर नीचे से। बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से मैं आज आपको Peplum kurti की कटिंग बता रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको जो नीचे वाला इसका पार्ट है वो कट करना है। तो लाइनिंग को और जो नेट है उसको आपको बिल्कुल सही से रखना है, कुछ ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। उसके बाद बराबर करके हम यहाँ पे मार्क करेंगे और इस हिस्से की हमें कटिंग कर लेनी है। ये जो हमारा कमर वाला हिस्सा है ये बिल्कुल आपको सही मेजर करके, यानी जो ऊपर वाला हिस्सा है आपका पेटी वाला हिस्सा जो रहेगा बॉडी का, वो Silai करने के बाद में जो गोलाई रहेगी उतना ही यहाँ पे आपको लेना है। तो इसे देखिए मैंने खोल दिया है। अब जो है ये इस तरह से देखिए दिखाई देगा। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है बनने के बाद में। जब हम इसके ऊपर जो हमारी कुर्ती का ऊपर वाला पार्ट रहता है वो हम जॉइंट करेंगे और इसी के अंदर जो है हमें लाइनिंग डालनी होगी। तो इसमें लाइनिंग लगाना बहुत ही आसान है। इसमें दो तरह से लाइनिंग लगाई जाती है। एक तो आप डायरेक्ट अंदर से लगा के Silai करके इसे पलट सकते हैं, जिससे ये थोड़ा सा मोटा हिस्सा दिखाई देता है। लेकिन मैं यहाँ पे लाइनिंग और ऊपर वाले नेट को अलग अलग रखूँगी। यानी इसे देखिए आपको इस तरह से करना है। तो हम क्या करेंगे, लाइनिंग को हम इसके अंदर डाल देंगे सीधा। उसके बाद में जो कमर वाला हिस्सा रहेगा यहाँ से हम Silai लगा के इसे अटैच करेंगे और नीचे वाले पार्ट को हम अलग अलग Silai करेंगे। देखिए इस तरह से आपको इसमें Silai लगानी होगी। अब यहाँ पे ये जो हमारा ऊपर वाला पार्ट है यहाँ पे हमें लाइनिंग को अटैच करना है। एक सादी Silai हम लगा देंगे। उसके बाद बीच में हमें यहाँ पे जिप लगानी है, फिर हमें नेक इसके अंदर बनाना है। तो इसे हम पहले साइड में रख देते हैं। और ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है, इसमें भी हमें जो है पहले जॉइंट करना होगा नेट को जो है लाइनिंग के साथ में। उसके बाद में हम इसमें नेक बना देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे टक्स डालेंगे दोनों तरफ।
तो इस हिस्से को भी हम साइड में रख देते हैं। अब हमारी स्लीव्स रह जाती है, तो जो ये बचा हुआ कपड़ा है इसी के अंदर से हमें जो है स्लीव्स निकालनी है। तो यहाँ पे जो है मुझे लॉन्ग स्लीव्स नहीं बनानी है, मुझे थोड़ी सी फ्रिल आगे लगानी है, लेकिन कपड़ा जो है इतना ही है तो इसमें हमें एडजस्ट करना है। तो ये थोड़ा सा चौड़ा है इस तरफ का, तो यहाँ पे हम आर्म होल वाला हिस्सा ले लेते हैं और लंबाई हम यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। उसके बाद में जो भी आगे का हिस्सा रहेगा वो हम फ्रिल बना देंगे। यहाँ पे आगे जितना भी कपड़ा हमें मिलता है तो यहाँ से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रख देंगे Silai के लिए और लंबाई में हम यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव इंच लेंगे और चौड़ाई हम यहाँ पे तीन इंच छोड़ के यहाँ से गोलाई इस तरह दे देंगे आर्म होल की। उसके बाद में यहाँ पे लेंथ ले लेते हैं स्लीव्स की। तो यहाँ पे मैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर रही हूँ। यहाँ पे हम स्लीव्स की गोलाई दे देंगे फोर पॉइंट फाइव इंच पे और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है Silai के लिए। यहाँ पे हम शेप दे देंगे। तो स्लीव्स की मैंने यहाँ पे मार्किंग कर दी, इसकी हम कटिंग कर देंगे इस तरह से। तो हमारी स्लीव्स देखिए कर चुकी है। उसके बाद में जो आगे वाला हिस्सा जो बचा था इसके अंदर से हमें फ्रिल निकालनी है। तो यहाँ पे एक एक जो है बड़ी सर्कल में फ्रिल हमारे पास नहीं बचेगी, तो जो भी कपड़ा है उसके अंदर हमें एडजस्ट करना है। तो हमारी स्लीव्स की जो भी गोलाई है वहाँ पे हम Silai वाला हिस्सा छोड़ के यहाँ पे रख देंगे। उसके बाद में हमें जो है यहाँ पे मेजर करते हुए इसे गोल घुमाते जाना है। फैब्रिक के हिसाब से हम यहाँ पे इसकी गोलाई दे रहे हैं। तो सात इंच यहाँ पे देखिए है, तो इस हिसाब से मैं यहाँ पे गोलाई दे रही हूँ। तो जैसे मैंने गोलाई दिया है इसे हम कट कर देंगे। तो देखिए ये एक जो है सर्कल में कट होगा इसके अंदर। तो Silai के हिसाब से हाफ इंच आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा छोड़ते हुए कट करना है। इसके बाद में हम इसे सेपरेट कर लेंगे क्योंकि हमारे पास फैब्रिक इतना ही था, तो हम इसे हाफ हाफ करके दोनों स्लीव्स में एडजस्ट करेंगे। अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आपको कपड़े को जो है वो एट लेयर्स में रखना होगा। तो इस तरह की आपकी दो फ्रिल बनेगी। तो यहाँ से जो है हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे अलग कर दिया है इस तरह से। तो जब मैं इसकी स्टिचिंग करूँगी तो आप ध्यान से देखिएगा कि मैं इसे किस तरह से लगाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरह रखना है और इसकी जो है टोटल लेंथ हमारे पास सिक्सटीन इंच हो जाएगी बनने के बाद में। और यहाँ पे मैंने देखिए ये जो हमारा घेरा वाला हिस्सा है यहाँ पे लाइनिंग मैंने अटैच की है कमर में और यहाँ पे मुझे थोड़ी सी लाइनिंग बाहर लगी तो मैंने हल्की सी कट की है। अब यहाँ पे हम डबल फोल्ड करके Silai लगा देंगे किनारे पर से। सेम इसी तरह से हम यहाँ जो है नेट पे भी Silai लगाएंगे। अगर आप पिको कराना चाहें तो करा सकते हैं। और ये सर्कल में हम Silai लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारी जो ऊपर वाला हिस्सा था कुर्ती का उसमें हम यहाँ पे नेट अटैच कर रहे हैं। तो पहले हम सिंपल इस तरह Silai लगा के बड़ी Silai लगाएंगे हम और सारी नेट को जो है हम इसके ऊपर अटैच कर देंगे अच्छी तरह से। तो मैंने बैक वाले पार्ट को देखिए दो हिस्से में डिवाइड किया है, इसे हम इस तरह से अटैच कर देंगे। तो उसके बाद में हम स्लीव्स को रेडी करेंगे। तो स्लीव्स में हमने जो ये फ्रिल तैयार की थी वो हम इसके अंदर लगाएंगे। तो बस आपको इस तरह सीधा रखना है। उसके बाद पलटने के बाद में हम एक सिंपल Silai इसके ऊपर लगा देंगे इसे अटैच करने के लिए। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। मैंने बहुत ही अलग तरीके से इस कुर्ती को कटिंग करना और स्टिचिंग करना सिखाया है। तो इस फ्रिल को देखिए मैंने यहाँ पे इसे अटैच कर दिया है। अब हमें इसमें डबल Silai करनी है तो वो हम पलटने के बाद करेंगे, यानी ये जो हिस्सा Silai वाला था उसे हम पीछे की तरफ करेंगे ताकि जो Silai वाला हिस्सा है वो आगे की तरफ ना दिखाई दे। इसे पलट के हम बिल्कुल किनारे पर से एक Silai लगा देंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने Silai लगा दी है। अब जो इसकी किनारे वाला हिस्सा है यहाँ पे हम डबल Silai करेंगे। इसे मैंने देखिए दो बार फोल्ड किया है। पहले मैं एक बार सिंपल इस तरह से फोल्ड करके Silai लगा रही हूँ, फिर दोबारा हम इसे पलटेंगे क्योंकि इसके अंदर जो है वो टिकली का काम किया हुआ है, तो डबल अगर फोल्ड करेंगे तो एक साथ में अच्छी तरह से फोल्ड नहीं होता है, इसलिए मैंने डबल Silai करके इसे तैयार किया है। तो सेम देखिए मैंने इसी तरह से अपनी दोनों स्लीव्स को रेडी कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसे हम जो है हमारे जो ऊपर वाली कुर्ती है उसमें अटैच करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जो है ज़िप लगा लेते हैं। तो इसे ज़िप किस तरह से लगाना है हर किसी को नहीं आता है, तो इसमें जो है मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको ज़िप लगाना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम जो है इसके अंदर नेक की मार्किंग कर लेते हैं। चौड़ाई में हम यहाँ पे जो है 3.5 इंच करेंगे। ये 3 इंच ही रहता है, लेकिन हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा बाहर की तरफ रखा है Silai के लिए। उसके बाद लंबाई मैंने यहाँ पे 2.5 इंच रखी है और इसी के साथ ही मैंने डबल करके लाइनिंग का फैब्रिक भी रख दिया है ताकि हमारे जो गले में लगाने वाली पट्टी है वो साथ में कट हो जाए। इसके बाद में आपको 1 इंच की दूरी पे इस तरह से कट करना है, तो साथ में हमारी जो ये गले की पट्टी है वो भी कट जाएगी। इसके बाद में मैंने यहाँ पे 2 स्ट्रिप कट किया है। 2 इंच चौड़ी मैंने यहाँ पे पट्टी को ली है और लंबाई मैंने यहाँ पे हमारी जो कुर्ती है उसके ऊपर वाले पार्ट के हिसाब से लिया है। तो इसको आपको बस इस तरह से लगाना है। लगाने के बाद में हम इसे पलट देंगे। सेम इसी तरह हम दूसरे हिस्से में भी पट्टी को इस तरह से लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हम हाफ इंच की दूरी पे इसे जो है Silai लगा देंगे। देखिए इस तरह से पट्टी अगर अटैच करके हम ज़िप लगाते हैं तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ ज़िप इसके अंदर लग जाती है। उसके बाद हम यहाँ पे फ्रंट वाला नेक कटिंग करेंगे। तो 3 इंच मैंने चौड़ाई में ली है और लंबाई मैंने 5.5 इंच रखा है। उसके बाद में हम इसे यहाँ पे शेप दे देंगे। तो सिंपल मैं यहाँ पे राउंड नेक बना रही हूँ, इसकी कटिंग हम कर लेते हैं। और इसके नीचे मैंने पेपर पेस्टिंग रखी है। 1 इंच की दूरी पे हम इस तरह से कट कर लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे टक्स का निशान देंगे, तो ऊपर से हम 11 इंच पे मार्क करेंगे। उसके बाद चौड़ाई हम यहाँ पे 3.5 इंच लेंगे और यहाँ से भी हमें उतनी ही चौड़ाई लेनी है। फिर हम इसे सीधा मिला देंगे। उसके बाद में हमें हाफ इंच की दूरी पे इस तरह से जो है निशान लगाना है टक्स के लिए। सेम इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी निशान लगा देंगे। तो यहाँ पर भी हम 3.5 इंच पे निशान लगाएंगे। इसे इस तरह लंबाई में निशान लगाते हुए हाफ इंच हमें यहाँ पे गैप रखना है। तो इस तरह से हम निशान लगाएंगे। इसी तरह हमें जो है इसमें Silai लगानी होगी। तो उसके बाद में हम जो है इसके अंदर स्लीव्स को अटैच करेंगे और यहाँ पे हमने जो है फ्रंट वाले हिस्से में इस तरह से हाफ इंच अंदर की तरफ करके कट कर देना है। आर्म होल हमने यहाँ पे शेप दे दिया है और उसके बाद में यहाँ पे जो है हम कट लगा देते हैं ताकि जब हम Silai करें तो हमें आसानी हो जाए टक्स देने के लिए। तो बिल्कुल आपको यहाँ से डबल Silai करनी है और नेक यहाँ आपको तैयार करके रख लेना है। तो पहले हम यहाँ पे बैक में भी निशान लगा देते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको जो है 4 इंच पे निशान लगाना है। हाफ इंच हमारा जो है एक्स्ट्रा है साइड में कपड़ा। सेम इसी तरह से आपको दूसरे वाले हिस्से में भी निशान लगा देना है। तो हमने देखिए यहाँ पे स्ट्रिप को जॉइंट कर दिया है और स्ट्रिप को हमने पहले से ही हाफ यहाँ पे फोल्ड कर लिया साइड से। उसके बाद में हम ज़िप को लगाएंगे। तो ज़िप लगाने के लिए आपको पहले इस तरह से अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड करना है जो हमने स्ट्रिप लगाई है। ज़िप को रखते हुए Silai लगानी है और जो दूसरा वाला पार्ट है उसका वो आप इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे फोल्ड करने के बाद में।
तो मैं आपको देखिए इसे लगा के दिखाती हूँ। तो मैंने कपड़े को इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड किया है और ज़िप को हम खोल देंगे और बिल्कुल किनारे पर से आपको यहाँ पे बहुत ही सफाई से Silai लगानी है और जो स्ट्रिप जो हमने अंदर की तरफ लगाई थी उसे हम अंदर कर देंगे। अगर आपको डायरेक्ट इस तरह नहीं आता है तो आप पहले जो है जो हमने स्ट्रिप को लगाई है उसे लगाने के बाद फोल्ड करने के बाद आप एक Silai लगा दीजिए ताकि वो अच्छे से बैठ जाए। उसके बाद आप ज़िप लगाइए तो आपको आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पे पहले हम एक हिस्से पे Silai लगाएंगे, यहाँ पे हम जो है रुक जाएंगे। एक्स्ट्रा स्ट्रिप को हम यहाँ पे कट कर लेंगे। उसके बाद जो सेकेंड पार्ट है इसका हम पहले इस तरह ज़िप बंद करेंगे और सेकेंड पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे। तो इस पट्टी को देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करना है। उसके बाद में हम इसे नीचे वाले हिस्से से जॉइंट करेंगे। थोड़ा सा हम हाफ इंच बाहर की तरफ निकालते हुए इसे रखेंगे। देखिए इसे बिल्कुल सीधा करना है। आप चाहें तो इसमें डायरेक्ट जो है पिन लगा के उसके बाद Silai लगा सकते हैं। तो हम नीचे वाले हिस्से से ही जॉइंट करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ इसे मैंने देखिए हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है। उसके बाद यहीं से हम जॉइंट कर देंगे, सीधी Silai लेंगे। दोबारा से हमने हाफ इंच के करीब Silai ली है। उसके बाद इसे घुमाते हुए और इस हिस्से को हम हमारा जो दूसरा वाला हिस्सा है उसके ऊपर रखते हुए Silai लगाएंगे। आपको ध्यान रखना है कि ज़िप के ऊपर Silai नहीं लगनी चाहिए। तो इसे हम बराबर भी करते जाएंगे साथ में और साथ में हम Silai भी लगाते चले जाएंगे। मैंने पहले भी वीडियो अपलोड की है कि ज़िप को किस तरह से हम कुर्ती में अटैच करते हैं, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी ज़िप जो है वो अटैच हो चुकी है। तो इसे हम यहाँ पे निकाल देते हैं। एक्स्ट्रा जो ज़िप रहेगी वो हम कट करके अलग कर देंगे। उसके बाद में जो हमने यहाँ पे गले की पट्टी कट की थी वो हम यहाँ पे लगा देंगे। अब हमें टक्स पे Silai लगानी है, तो मैंने यहाँ पे पहले से एक Silai लगा दी जो मैंने निशान लगाया था। तो इस तरह से Silai लगा के अगर आप टक्स की Silai लगाएंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ जो है ये टक्स बनता है। उसके बाद में हम जो है इसका जो है शोल्डर जॉइंट करेंगे। उसके बाद में हमें इसमें स्लीव्स लगानी है। तो आगे की तरफ भी मैंने इसमें टक्स डाल दिया है। अब शोल्डर को हम पहले जॉइंट करके स्लीव्स को इसमें अटैच कर देते हैं। तो स्लीव्स मैंने इसमें अटैच कर दी है। उसके बाद में आ, मैंने स्लीव्स की जो ये Silai वाला हिस्सा था पीछे की तरफ करके एक Silai लगाई। तो यहाँ पे हमारा जो आ, कुर्ती का ऊपर वाला पार्ट है वो रेडी हो चुका है और हमारा जो नीचे का घेरा है वो भी आ, लाइनिंग लगा के रेडी है। तो अब हमें जो है इन दोनों को अटैच करना है। तो हमारा जो ये घेरा देखिए पीछे से हमने यहाँ पे लॉन्ग रखा है और ऊपर से हमने यहाँ पे शॉर्ट रखा है। तो हमें लगाने के लिए बस इस तरह से इसे पलटना है और जो ऊपर वाला हिस्सा है वो हम अंदर की तरफ कर देंगे इस तरह। उसके बाद में हम इसमें पिनअप करके इसमें गोलाई से बिल्कुल Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसे अटैच कर दिया है और बनने के बाद में ये माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है, आप देख सकते हैं। इस कुर्ती के साथ जो नेट वाला लहंगा है गैदरिंग का, इसकी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिएगा। मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में इंशाल्लाह दे दूँगी, तो आप देख सकते हैं। मैंने ये सब फैब्रिक जो है वो एक ही दुकान से ख़रीदा था और ये इसका जो है दुपट्टा है और इस दुपट्टे में एक तरफ से डिज़ाइन बनी हुई है और इस दुपट्टे में हम यहाँ पे ये लटकन भी लगाने वाले हैं। मैंने मैच करके इसमें लिया था और इसकी जो डिज़ाइन है वो हमने हमारा जो लहंगा है उसके डिज़ाइन से मैच करके लिया है। आप देख सकते हैं कटवर्क दोनों में बना हुआ है।
तो माशाल्लाह मैंने आज आपको पेप्लम टॉप की कटिंग और स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से सिखाई है और हमारा जो ये नेट वाला गैदरिंग लहंगा है वो भी आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिए। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।